मादुर्गा की नवशक्ति का दूसरा स्वरूप ब्रह्मचार्णी का है यहाँ ब्रह्मा का अर्थ तपस्या से है मादुर्गा का यह स्वरूप भक्तों और सिदों को अनन्त फल देने वाला है इनकी उपासना से तप, त्याग, वेरागे, सदाचार और सयम की व्रिद्धी होती है ब्रह्मचार्णी का अर्थ तप की चार्णी यानि तप का आच्ष्रिन करने वाली देवी का यह रूप पूर्ण जोतिर्मय और अत्यंत भव्य है इस देवी के दाएं हाथ में जप की माला है और बाएं हात में यह कमंडल धारन किये हुए है पूर्व जनम में इस देवी ने हिमाले के घर पुतरी रूप में जनम लिया था और नारत जी के उपदेश से भगवान शंकर को पती रूप में प्राप्त करने के लिए घूर तपस्या की थी इस कठिन तपस्या के कारण इन्हें तपश चार्णी अर्थात ब्रह्म चार्णी नाम से अभिहित किया गया एक हजार वर्ष तक इन्होंने केवल फल फूल खाकर बिताए और सो वर्षों तक केवल जमीन पर रहकर शाक पर निर्वा किया कुछ दिनों तक कठिन उपवास रखे और खुले आकाश के नीचे वर्षा और धूप के घोर कश्ट सहे तीन हजार वर्षों तक तूटे हुए बिल्व पत्र खाए और भगवान शंकर की अराता करती रही इसके बाद तो उन्होंने सूखे बिल्व पत्र खाना भी छोड़ दिये कई हजार वर्षों तक निर्जल और निराहार रहकर तपस्या करती रही पत्तों को खाना छोड़ देनी की कारण ही इनका नाम अपढ़ना नाम पढ़ा कठिन तपस्या की कारण देवी का शुरीर एक तम शीन हो गया देता, रिशी, सिद्गर, मुनी सभी ने ब्रमुचानी की तपस्या को अभूत पूर्व, पुन्यकृत्य बताया सराना की और कहा, हे देवी, आज तक किसे ने इस तरह की कठोर तपस्या नहीं की यह तुम्हें सही संभव थी, तुम्हारे मुलोकाना परिपोर्ण होगी और भगवान, चंद्र, मौली, शिक जी, तुम्हें पति के रूप में प्राप्स होगे अब तक पस्या छोड़ कर घर लोड़ जाओ, जब ही तुम्हारे पिता तुम्हें बुलाने आ रहे हूँ इस देवी की कठा का सार यह है कि जीवन के कठिन संघर्षों में भी मन विच्नित नहीं होना चाहिए मा प्रह्म चाणने देवी की किपा से सर्व सिर्धी प्राक्त होती है विदापूजा के दूसरे दिल देवी के इसी स्वरूप की उपासना की जाती है कि जाती है जाती है जाती है